Hey guys, welcome to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करूंगी जापानी Horror movie Sadako, जिसकी स्टोरी Sadako yamamura की रियल लाइफ से जुड़ी हुई है। जापान का बच्चा बच्चा Sadako yamamura के बारे में जानता है। Sadako की मां शिजुका में असाधारण शक्तियां थी। उसकी बेटी Sadako में भी वो शक्तियां उसके जन्म से ही आई थी। इस असाधारण शक्तियों के कारण Sadako की मां की मौत हो गई थी। Sadako अपने दिमाग से लोगों को मार सकती थी। कहा जाता है Sadako के पापा ने उसको मारकर दरिया में फेंक दिया था, पर मरने के बाद भी उसका कर्ज खत्म नहीं हुआ। उसकी आत्मा लोगों की जान लेती रही। तो ये थी Sadako yamamura की कहानी। इसी के बेस पर ये Movie बनाई गई है। Explanation स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे सपोर्ट करिए। Movie स्टार्ट होते ही हमें एक बच्ची दिखाई देती है। वो लगातार लंबे बालों वाली उसकी डोल को देख रही है। कुछ आवाज़ आने पर वो बाहर देखती है। उसकी माँ उसके रूम के बाहर पेट्रोल छांट रही है। उसकी माँ ने अपनी ही बेटी को रूम में बंद कर दिया था और अब वो उसे मारना चाहती थी। वो अपनी बेटी को कहती है, तुम जैसे लोग इस दुनिया में नहीं रह सकते, इसीलिए मुझे ये करना पड़ेगा। तुम Sadako हो, तुम्हारा पुनर्जन्म हुआ है। बच्ची जोर जोर से रो रही है, पर उसकी माँ पर इसका कोई असर नहीं हुआ। आग लगाने ही वाली थी कि उसे मानो शौक लगता है और उसके पीछे लंबे बालों वाली लड़की की आत्मा खड़ी होती है। वो Sadako ही है। फिर ताला टूट जाता है और बच्ची बाहर आ जाती है और एक नज़र से ही वहाँ आग लगा देती है। बच्ची Sadako के पास चली जाती है और ये सीन यहीं कट हो जाता है। फिर हमें डॉक्टर akikava दिखाई जाती है। वो साइकोलॉजिस्ट है और अपने पेशेंट को बहुत ही अच्छी तरह से ट्रीट करती है। उसका छोटा भाई yazuma एक यूट्यूबर है जो अपने सब्सक्राइबर और व्यू बढ़ाने के लिए हर वक्त वीडियो डालता रहता है और पढ़ाई में ध्यान नहीं देता है। akikava उसे पढ़ाई में ध्यान देने को कहती है, पर वो उसे सीरियसली नहीं लेता है। फिर हमें वो बच्ची दिखाई देती है। वो अपनी लंबी बालों वाली डोल को लेके पुल पे चल रही है। तभी एक लेडी आती है और उसे कुछ पूछती है। अचानक से वो लेडी पुल पे से नीचे कूद जाती है। तभी एक पुलिस वहां आ जाता है और बच्ची से पूछता है कि वो अकेले ही है। बच्ची फिर से नीचे देखती है तो वहाँ वो लेडी नहीं होती है। ये देखकर बच्ची डर जाती है और बेहोश हो जाती है। बच्ची को उसी हॉस्पिटल में लाया गया जहां akikava काम करती है। बच्ची को अपने बारे में कुछ याद नहीं था। पुलिस आके डॉक्टर को बताती है कि उसके घर में आग लगी थी और उसकी मां की मौत हो चुकी है, शायद यह सुसाइड भी हो सकता है। इस बच्ची के बारे में कोई नहीं जानता है। उसके फैमिली रजिस्टर में भी इसका नाम नहीं है। वो स्कूल भी नहीं गई है। ये सब जानकर सब चौंक जाते हैं। फिर पुलिस बच्ची से सब जानने की कोशिश करती है। बच्ची कहती है उसकी माँ उसे Sadako कहती थी, पर ये उसका नाम नहीं है। पुलिस के सवालों से परेशान होकर बच्ची रूम में एक जगह को घूरती है। वहाँ पड़ी सारी चीज़ें हिलने लगती है और गिर जाती है। akikava ये देखकर डर जाती है और पुलिस की पूछताछ बंद करवा देती है। फिर वो बच्ची लिफ्ट में जाती है। दरवाज़ा खुलने पर ही एक आदमी वहाँ होता है और उसे डराता है। बच्ची बहुत डर जाती है, पर अगले ही पल सब गायब हो जाता है और बच्ची लिफ्ट में ही होती है, मानो कुछ हुआ ही ना हो। डॉक्टर akikava वहाँ आती है और बच्ची से बातें करती है। बच्ची उसे अपनी माँ के बारे में बताती है। वो उसे रूम में बंद करके रखती थी और खाना भी बाहर से ही देती थी। अचानक बच्ची को Sadako दिखाई देती है। वो उसके पीछे जाती है और फिर से बेहोश हो जाती है। डॉक्टर akikava का भाई yazuma परेशान था, उसकी यूट्यूब चैनल पे व्यूज़ ही नहीं आते थे। उसके रूममेट ishida ने उसे डू नॉट अफ्रेड चैलेंज करने को कहा। वो चैलेंज बहुत पॉपुलर था, किसी हंटेड जगह जाकर वीडियो बनाना। yazuma वो करने के लिए रेडी हो जाता है और हंटेड प्लेसेस सर्च करता है। फिर वो एक आर्टिकल पढ़ता है कि एक अपार्टमेंट में आग लगने से पांच लोगों की मौत हो चुकी थी। yazuma उसी अपार्टमेंट में जाने का प्लान बनाता है। ये वही बच्ची का घर है। yazuma वहाँ जाता है और वीडियो बनाता है, पर वहाँ उसे कुछ दिखाई देता है। वो आकर डरा डरा सा रहता है और एक ही बात बोलता रहता है, मैंने कुछ देखा वहाँ पे। फिर एक दिन अचानक से वो गायब हो जाता है। उसका फ्रेंड ishida ये सब बात akikava को बताता है। वो परेशान हो जाती है और yazuma की बनाई वीडियो देखती है। ठीक से देखने पर वीडियो में उसे लंबे बाल वाली लड़की Sadako दिखाई देती है। रात में घर जाते वक्त akikava को उसकी पेशेंट मिलती है जो ठीक हो गई थी और उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी मिल गया था। वो akikava से ही मिलने आई थी, पर akikava को उसकी हालत ठीक नहीं लग रही थी। वो अचानक से उस पर हमला करने लगी थी। तभी छोटी बच्ची वहां आ जाती है। उसे देखकर पेशेंट डर जाती है। बच्ची फिर से बेहोश हो जाती है। akikava भी उसके पास चली जाती है। फिर टीवी अपने आप चालू हो जाती है और उसमें एक कुआं दिखाई देता है। कुएं में से Sadako निकलती है। फिर Sadako टीवी में से बाहर आ जाती है और उस पेशेंट के पास पहुंच जाती है और उसके नज़दीक आ जाती है। वो पेशेंट डर के मारे कुछ कहने की हालत में ही नहीं थी। वो सिर्फ एक शब्द बोलती है, Sadako. ये सब देखकर akikava बच्ची को उठाकर वहां से जाने लगती है, पर तभी Sadako उसका हाथ पकड़ लेती है और akikava भी डर के मारे बेहोश हो जाती है। सुबह डॉक्टर्स akikava को जगाने की कोशिश करते हैं। उसकी पेशेंट अभी तक शॉक में ही थी। बच्ची को आईसीयू में रखा गया था, पर अभी तक उसे होश नहीं आया था। akikava उस पेशेंट के पास जाती है और Sadako के बारे में पूछती है। पेशेंट उसे बताती है उसकी शक्तियों के बारे में और उसके पापा ने उसकी जान ली थी उसके बारे में। वो पेशेंट जब स्कूल में थी तब Sadako ने कई बच्चों की जान ले ली थी। वो जिसके पीछे पड़ती है उसकी जान ले लेती है। akikava उसे अपने भाई के बारे में बताती है। पेशेंट कहती है अब वो जिंदा नहीं होगा, Sadako ने उसे मार दिया होगा।
रात में akikava yazuma की पुरानी वीडियोस देखती है। वीडियो में अचानक उसे एक कुआं दिखाई देता है और एक छोटी बच्ची भी दिखाई देती है। वहाँ काजुमा होता है। कुएं के अंदर बहुत सारे लोग भी होते हैं। फिर एक लेडी ऊपर से कूद जाती है। ये सब उस वीडियो में था। तभी काजुमा के फ्रेंड ishida का कॉल आता है। उसने भी ये वीडियो देखा था। लेडी पेशेंट नींद में से उठ जाती है और देखती है कि छत में से पानी की बूंदें गिर रही है। फिर उसके पैर के नीचे बाल आ जाते हैं और उसकी चीख सुनाई देती है। सुबह उस लेडी पेशेंट की लाश मिलती है। akikava ishida को Sadako और उसकी माँ के बारे में बताती है। वीडियो में कूदने वाली Sadako की माँ ही थी। दोनों रिसर्च करके पता लगाते हैं कि वो जगह ओजिमा आइलैंड है। पत्थरों के गिरने के कारण वो बंद रखा गया है। दोनों वहाँ जाते हैं। जैसे ही दोनों अंदर घुसने की कोशिश करते हैं, वहाँ का चौकीदार उसे रोकता है। akikava अपने भाई के बारे में बताती है। फिर पुलिस उसको yazuma को खोजने में हेल्प करती है। तभी वहाँ एक बूढ़ी औरत आती है। वो दोनों को कहती है, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था, आज पूनम की रात है, और वो दोनों को यहाँ से चले जाने को कहती है। पुलिस को भी yazuma नहीं मिलता है। सब वहाँ से चले जाते हैं। रात हो जाती है और दोनों फिर से वहाँ जाते हैं। वहाँ एक गुफा होती है। akikava अंदर देखने की कोशिश करती है तो कोई उसका हाथ पकड़कर उसे खींच लेता है। वो अंदर जाती है और वहाँ काजुमा को देखती है। वो बहुत डरा डरा सा है। सामने कुएं में उसे हॉस्पिटल में है वही बच्ची दिखाई देती है। वो चौंक जाती है। फिर उसे एक सीन दिखाई देता है। उसमें Sadako की माँ Sadako को इसी जगह रख देती है और खुद वहाँ से चली जाती है। अब akikava को पता चलता है कि Sadako का खून नहीं हुआ था, उसकी माँ उसे छोड़कर चली गई थी। बच्ची की माँ भी बच्ची को मारना चाहती थी। शायद Sadako अपने जैसे लोगों को मार रही थी। akikava देखती है कि वो बच्ची पानी में डूब रही है। हॉस्पिटल में भी डॉक्टर्स बच्ची को बचाने की कोशिश कर रहे थे। akikava पानी में जाती है और बच्ची को पकड़ लेती है। वो बच्ची से कहती है, तुम अकेली नहीं हो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। फिर वो बच्ची बच जाती है। हॉस्पिटल में भी उसकी कंडीशन स्टेबल हो जाती है। akikava के पास से वो गायब हो जाती है। फिर ishida भी वहाँ आ जाता है। वो काजुमा को संभालने की कोशिश कर रहा है। तभी Sadako आ जाती है और akikava को पकड़ लेती है। ये देखकर काजुमा akikava को छुड़ाने लगता है। फिर Sadako काजुमा को पकड़ के कुएं की तरफ जाने लगती है। akikava भी पानी में जाती है अपने भाई को बचाने। काजुमा ishida को अपनी बहन को दूर ले जाने को कहता है। ishida akikava को बाहर ले जाता है। Sadako काजुमा को पानी में डुबा देती है और खुद भी पानी में चली जाती है। फिर हॉस्पिटल में वो बच्ची akikava से मिलने आती है। akikava की हालत अच्छी नहीं है, वो बहुत डरी हुई है। बच्ची उसे कहती है, आपकी वजह से मैं बच पाई हूँ। वो उसे थैंक यू कह के वहाँ से चली जाती है।
Sadako वाला कुआं रेत से भरा गया था और वो बंद कर दिया गया था ताकि Sadako का कर्ज खत्म हो जाए। फिर akikava को अपने बेड के आसपास Sadako की परछाई दिखने लगती है और कुछ इस तरह ये Movie पूरी होती है।
वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और कमेंट करके भी बताइए कि Movie कैसी लगी। ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए।